हेलो दोस्तों, आज हम आपके लिए भूगोल विषय की पाठ्य योजना लेकर आए हैं। तो इसमें हम सबसे ऊपर लिखते हैं पाठ्य योजना संख्या। पाठ्य योजना संख्या आपकी जो भी पाठ्य योजना संख्या हो आप उसे इसमें लिख सकते हैं। फिर विद्यालय का नाम, जहां आपकी टीचिंग लगेगी उस विद्यालय का नाम आप लिखेंगे। फिर अगर जो आप छात्राध्यापिका हैं तो छात्राध्यापिका, अगर जो आप छात्राध्यापक हैं तो छात्राध्यापक का नाम लिखेंगे। फिर दिन, इसमें एक टेबल बनाएंगे, इसमें दिनांक, कक्षा, विषय, अवधि, चक्र लिखेंगे। दिनांक वह दिन होगा जिस दिन आप शिक्षण कार्य करेंगे, उस दिन की डेट डलेगी। कक्षा मैंने सिक्स डाला है, विषय भूगोल, अवधि चालीस मिनट, चक्र प्रथम। आपका जो भी पीरियड हो आप फर्स्ट सेकंड थर्ड इसमें लिख सकते हैं। प्रकरण है हमारा सौरमंडल। तो इसमें फिर प्रकरण के बाद सामान्य उद्देश्य आता है। सामान्य उद्देश्य का मतलब होता है कि यह आप पढ़ने पढ़ाने से बच्चों के अंदर किस किस ज्ञान की वृद्धि होगी, उनके उन्हें क्या क्या नॉलेज होगा, क्या क्या वो जान समझ पाएंगे, सारी चीज़ें हम उसके अंतर्गत लिखते हैं। तो सामान्य उद्देश्य में फर्स्ट है छात्रों को भौगोलिक ज्ञान कराना, इससे छात्रों की भौगोलिक भूगोल विषय के प्रति रुचि उत्पन्न करना, छात्रों को मानसिक शक्तियों का ज्ञान कराना, छात्रों में विश्व बंधुत्व की भावना का विकास करना, छात्रों में प्राकृतिक संसाधनों का सदुपयोग का ज्ञान कराना। फिर नेक्स्ट आता है विशिष्ट उद्देश्य। इसमें थ्री पॉइंट होते हैं। ज्ञानात्मक उद्देश्य में लिख सकते हैं छात्र सौरमंडल के बारे में जान सकेंगे। भावात्मक में लिख सकते हैं कि छात्र सूर्य के बारे में जान समझकर उसकी व्याख्या कर सकेंगे। थर्ड है क्रियात्मक उद्देश्य, इसमें लिख सकते हैं छात्र ग्रहों को वर्गीकृत कर सकेंगे। नेक्स्ट है सहायक सामग्री। इसमें सौरमंडल के सभी ग्रहों को दर्शाता एक चार्ट ले जाना है आपको, या मॉडल भी बना सकते हैं। चाक, डस्टर आदि जो सहायक सामग्री होती है वो ले जानी है आपको। पूर्व ज्ञान की बात करें तो बच्चे सौरमंडल के बारे में सा, सामान्य जानकारी रखते हैं। नेक्स्ट है प्रस्तावना प्रश्न। इसमें हम थ्री कॉलम बनाएंगे, एक में क्रम संख्या, फिर छात्राध्यापिका क्रिया और छात्र क्रिया मेंशन करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन रहेगा हमारा, पूछेंगे हम बच्चों से कि ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत क्या है, तो बच्चे बोलेंगे सूर्य होता है। फिर हम उसी उन्हीं को आंसर को लेके फिर क्वेश्चन कहेंगे कि सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने वाला पिंड को क्या कहते हैं, तो बच्चे बोलेंगे ग्रह कहते हैं। फिर थर्ड पूछेंगे कि सूर्य एवं उसके ग्रहों को पर, ग्रहों के परिवार को क्या कहते हैं, तो बच्चे मौन हो जाएंगे, वो समझ नहीं पाएंगे और यही समस्या खड़ी हो जाएगी। बाय the way अगर जो बता देते हैं कि सौरमंडल होता है तो आप ये क्वेश्चन करेंगे कि सौरमंडल किसे कहते हैं या सौरमंडल क्या होता है। तो नेक्स्ट है उद्देश्य कथन। उद्देश्य कथन, तो इसमें हम कहेंगे बच्चों आज हम सौरमंडल के बारे में अध्ययन करेंगे। नेक्स्ट है प्रस्तुतिकरण। इसमें शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापिका क्रिया, छात्र अनुक्रिया, शिक्षण विधि लिखेंगे। तो इसमें फर्स्ट शिक्षण बिंदु है सौर परिवार। तो हम इससे रिलेटेड विकासात्मक प्रश्न पूछेंगे। विकासात्मक प्रश्न इसलिए पूछते हैं कि जो भी हम टॉपिक पढ़ाने वाले हैं ये बच्चों को पता है या नहीं, इसके बारे में कुछ जानकारी रखते हैं या नहीं। तो हम क्वेश्चन करेंगे सौरमंडल के बारे में आप क्या जानते हैं। फिर तो ये प्रश्नोत्तर विधि चल रही है हमारी। फिर इसके बाद स्पष्टीकरण देंगे। जब हम स्पष्टीकरण दे रहे होंगे तो छात्र ध्यानपूर्वक सीखें, सुनेंगे, लिखेंगे या देखेंगे, आप कुछ भी इसमें लिख सकते हैं। व्याख्यान स्पष्टीकरण विधि जब हमारी चल रही होंगी तो इसे हम शिक्षण बिंदु में व्याख्यान विधि लिखेंगे। तो सौरमंडल में स्पष्टीकरण में लिखेंगे, सौरमंडल में आठ ग्रह होते हैं, जिसमें सूर्य से सबसे नज़दीक बुध ग्रह है और यह सौरमंडल का सबसे छोटा ग्रह है, इसे भोर का तारा कहते हैं। इस और इसके बाद पृथ्वी और इसके बाद मंगल ग्रह है और उसके बाद बृहस्पति ग्रह है और उसके बाद शनि ग्रह है, शनि के पश्चात अरुण और वरुण ग्रह है। उसके बाद हम बोध प्रश्न पूछेंगे। बोध प्रश्न इसलिए पूछते हैं कि जितने भी अभी तक मैंने पढ़ाया है वो बच्चों को कुछ समझ में आया कि नहीं, इसलिए हम बोध प्रश्न पूछते हैं। तो पूछेंगे कि सौरमंडल में कितने ग्रह हैं होते हैं, तो बच्चे बताएंगे आठ ग्रह। एक पॉइंट यहाँ पे और है, यहाँ पे श्यामपट्ट कार्य भी लिखा जाता है, वो मैंने मेंशन नहीं किया यहाँ पे, तो आप एक कॉलम बना के आप श्यामपट्ट कार्य लिख सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे क्वेश्चन किया कि सौरमंडल में कितने ग्रह होते हैं, तो आठ ग्रह, तो आप श्यामपट्ट पे भी आठ ग्रह लिखेंगे। और ये हमारी विधि चल रही है प्रश्नोत्तर विधि। नेक्स्ट है, नेक्स्ट प्रश्न है कि हम पूछेंगे भोर का तारा किस ग्रह को करते हैं कहते हैं, तो बच्चे बताएंगे शुक्र ग्रह को करते हैं। फिर नेक्स्ट शिक्षण बिंदु आ जाता है सौर परिवार का निर्माण। इससे रिलेटेड हम विकासात्मक प्रश्न पूछेंगे कि सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह कौन सा है, तो बच्चे बताएंगे बुध। और ये हमारी प्रश्नोत्तर विधि चल रही है। फिर इसके बाद हम स्पष्टीकरण देंगे। स्पष्टीकरण के में आप छात्र अनुक्रिया में लिख सकते हैं, छात्र पूर्वक ध्यानपूर्वक सुनेंगे या कॉपी में लिखेंगे। और ये हमारी व्याख्यान विधि होगी। तो हम कहेंगे सौर परिवार में सभी ग्रहों की उत्पत्ति सूर्य से हुई है। करोड़ों वर्ष पहले सूर्य के नज़दीक से उससे भी लाखों गुना बड़ा पिंड गुजरा, जिससे सूर्य और उस बड़े तारे में गुरुत्वाकर्षण शक्ति के कारण ज्वार भाटा उठा और अंत में सूर्य का एक बड़ा अंश टूटकर अलग हो गया और यह अंश सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने लगा। धीरे धीरे यह मलबा ठंडा होता गया और सम संपीड़ित होकर छोटे छोटे ग्रह खंडों में छोटे छोटे ग्रह खंडों के रूप में बदल गया और यही खंड आगे चलकर विभिन्न ग्रह बने। फिर हम बच्चों से बोधात्मक प्रश्न पूछेंगे। तो प्रश्न है कि सौर परिवार के विभिन्न ग्रहों की उत्पत्ति कैसे हुई है, तो बच्चे बताएंगे सूर्य। और यह हमारी प्रश्नोत्तर विधि चल रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूर्य के अंश से किसका निर्माण हुआ है, तो सूर्य के अंश से ग्रहों का निर्माण हुआ है, बच्चे बताएंगे। फिर नेक्स्ट आ जाता है मूल्यांकन प्रश्न। मूल्यांकन प्रश्न में जितना भी अभी तक हमने पढ़ाया उसी से रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं। तो हम पूछेंगे सौर परिवार के ग्रहों के नाम बताइए, सौर परिवार का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है, सौर परिवार का सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है, भोर का तारा किस ग्रह को कहते हैं। फिर इसके बाद नेक्स्ट आ जाता है श्यामपट्ट कार्य।
इसमें सौरमंडल के ग्रह के बारे में बताएंगे, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण, वरुण। इसमें आ, हम एक चार्ट पेपर पे बना सकते हैं इसका फिगर, या एक मॉडल भी आप ले जा सकते हैं। और इसमें एक चीज़ और है कि विभिन्न ग्रहों की उत्पत्ति सूर्य से हुई है, ये श्यामपट्ट कार्य पे हम ये कार्य करेंगे। फिर हम बच्चों को गृह कार्य देंगे, होमवर्क देंगे। हम उनको ज़्यादा होमवर्क नहीं देंगे क्योंकि उन्हें अन, अलग विषय के भी कंप्लीट करने होते हैं वर्क, तो इसलिए हम उन्हें थोड़ा ही वर्क देंगे। तो दो क्वेश्चन मैंने दिया है, सौरमंडल से आप क्या समझते हैं, सभी छात्र ग्रहों के नाम याद करके आएँ। तो ये लेसन प्लान कंप्लीट हुआ, ज्योग्राफी का लेसन प्लान। अगर जो आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक होगा, वहाँ से ऐड हो जाएं। Thanks for watching.